नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं अनिंद्यो चक्रवर्ती। नया साल मुबारक हो 2021 का यह हमारा पहला एपिसोड है। सवाल आज का यह है, क्या 2021 भी 2020 के तरह धन्ना सेठों को करेगा मालामाल और बाकी सबको करेगा कंगाल? यही सवाल है हमारा कि क्या ये अमीर लोगों के लिए accheDin लाएगा 2021, बिल्कुल उसी तरह जैसे 2020 लाया था। इसी सवाल का जवाब देंगे आज और इसका हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में। 2020 में हम सब जानते हैं क्या हुआ, कोरोना वायरस आया हम सब के सामने और इसके चलते अप्रैल से एक बिना प्लान का लॉकडाउन पूरे देश पे लगाया गया। और इसका अवसर क्या हुआ, देखिए आप, जनवरी में हमारे देश में लगभग 41 करोड़ 5 लाख लोगों के पास रोजगार था और फरवरी आते वो थोड़ा सा कम जरूर हुआ था, लेकिन अप्रैल में आप देखिए लॉकडाउन के चलते क्या हुआ, लॉकडाउन में वो गिरकर 28 करोड़ 20 लाख पर उतर आया। हाँ, धीरे धीरे फिर जैसे जैसे लॉकडाउन थोड़ा थोड़ा खुला उसके बाद रोजगार के अवसर बढ़ते रहे और सितंबर आते आते ये उनतालीस करोड़ से ज्यादा हो गया, लेकिन फिर से नवंबर दिसंबर में ये घट गया है और दिसंबर के अंत तक कुल रोजगार हमारे देश में 38 करोड़ 88 लाख पर उतर आया है। यानी साल के शुरू से जनवरी से लेकर दिसंबर तक 2 करोड़ 17 लाख लोगों के रोजगार का अवसर चला गया, खत्म हो गया। हाँ, वैसे ही हमारे देश में रोजगार के अवसर कम है। आप देखिए किसी भी देश में क्या होता है कि जो काम करने लायक है, जो काम कर सकते हैं, यानी 15 साल से ज्यादा उम्र के लोग जो हैं उनमें से 60 से 70% लोग काम करते हैं। 60 से 70% लोग ऐसे काम करते हैं जिसको कहा जाता है लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट। अब आप देखिए कि अमेरिका का हम लेंगे तो वहां पर लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट है लगभग 62% और वही अगर हम चीन ले ले तो वो 68% से ज्यादा है। भारत का लेंगे तो वो 40% के आसपास है। अगर हम ये देखें कि भारत में भी 60% लोग ऐसे होंगे जो काम करने लायक है, यानी 15 साल से ज्यादा है और काम करने की उनको जरूरत है, क्योंकि ये गरीब देश है, उनको काम करने की जरूरत है, लेकिन अवसर नहीं है, इसलिए वो काम ढूंढते तक नहीं। हम ले लेते कि 60% ऐसे लोग हैं। तो अगर जनवरी में मैं ले लूं कि काम ढूंढने वाले छोड़कर काम की जरूरत जिन लोगों की थी वो लगभग 1000 थे, तो उनमें से सिर्फ 663 के पास काम था। 1000 लोगों को काम की जरूरत कम से कम थी हमारे जैसे देश में, लेकिन सिर्फ 663 के पास काम था जनवरी में।
दिसंबर आते आते आबादी बढ़ गई और काम की जरूरत वाले लोग कितने थे? जरूरतमंद लोग 1022 पे वो बढ़ गया, 1022 पे वो चला गया। लेकिन काम कितने पास हो, लोगों के पास था? सिर्फ 628 के पास काम था। तो आप देखिए कि असल बेरोजगारी हमारे देश में, जो कि बहुत ज्यादा है, असल बेरोजगारी 17% बढ़ गया है सिर्फ एक साल में। और जनवरी से दिसंबर के बीच में अक्रॉस द बोर्ड, मतलब हर तरीके के कामगार लोगों का काम गया है। अगर मैं बिजनेस वाले ले, ले लूं लोग जो छोटे या मझौले बिजनेस करते हैं, उनका 5% रोजगार का अवसर कम हो गया है। जो लोग छोटा दुकान चलाते हैं या खोमचा कहीं पे लेकर कुछ पकौड़े तल के बेचते हैं, चाय का दुकान खोल रखा है या दिहाड़ी मजदूर है, इनके भी 5% इन लोगों का अवसर काम का चला गया। जो सैलरी वाले, वेतन वाले लोग हैं, जो सबसे सुरक्षित नौकरी होती है, वैसे लोगों का 15% रोजगार कम हो गया। जी हाँ, मिडिल क्लास वाले, सैलरी वाले लोगों का 15% जनवरी से दिसंबर के बीच काम का अवसर कम हो गया। सिर्फ कृषि में रोजगार 2% बढ़ गया है। कृषि वाले बात पे मैं वापस आऊंगा, लेकिन उससे पहले बात करता हूं कॉर्पोरेट इंडिया की, बड़े कंपनियों की। हमारे देश के सबसे बड़े 4000 कंपनियां, सीएमआई के महेश व्यास ने ये 4200 के आसपास कंपनियों का आ, को लेकर उनका जो जुलाई से सितंबर के बीच में मुनाफा हुआ या आय हुआ, इसका विश्लेषण किया है। और उन्होंने दिखाया है कि इन कंपनियों का इस क्वार्टर में, इस तिमाही में, जो कि लास्ट हमारे पास डेटा मिला हुआ है, इसमें पांच सौ उनहत्तर प्रतिशत मुनाफा बढ़ा है। पांच सौ उनहत्तर प्रतिशत इनका मुनाफा बढ़ा है। और इन्होंने जो अपने कर्मचारियों को वेतन या मजदूरी दी है वो सिर्फ साढ़े तीन प्रतिशत बढ़ा है, सिर्फ साढ़े तीन प्रतिशत। अगर मैं इससे इन्फ्लेशन हटा देता हूं, सात प्रतिशत इन्फ्लेशन हुआ है, महंगाई दर बढ़ी है, दोनों से हटा देता हूं, तो पांच सौ उनहत्तर प्रतिशत का जो मुनाफा था वो जाकर गिरेगा पांच सौ बासठ प्रतिशत पे। लेकिन जो सैलरी और वेजेस का बढ़त हुआ था सिर्फ साढ़े तीन प्रतिशत, वो क्या है, साढ़े तीन प्रतिशत घट जाएगा। यानी असल बढ़त मुनाफे का 560 प्रतिशत से ज्यादा, और जो सैलरी और वेतन दिया है कॉर्पोरेट वालों ने, सैलरी और वेजेस यानी मजदूरी जो दिया है कॉर्पोरेट वालों ने, वो साढ़े तीन प्रतिशत कम। अब आप देखिए इसका मतलब क्या है, इसका मतलब साफ है कि जो धन्ना सेठ हैं वो मालामाल हुए हैं और बाकी सब कंगाल हुए।